मित्रों नमो नमः। बृहत्रयी समागम चैनल में आप लोगों का स्वागत अभिनंदन बंदन है। मैं जय हिंद सर। आज हम लोग CTET 2021 का जो गद्य गद्य वाला पैसेज होता है, दूसरा पार्ट या सेकेंड पार्ट लेकर आया हूँ। इसमें दिया कि अधोलिखितं गद्यांशं पठित्वा तद आधारित प्रश्नानाम एक सौ उनतीस और एक सौ पैंतीस का विकल्प आत्मोत्तरोभ्य उचितम लिखत। यानी वो कहा कि अधोलिखित गद्यांश में से आधारित प्रश्न एक सौ उनतीस से पैंतीस विकल्प का सही उत्तर चयन करना होगा। तो आप लोग CTET 2021 का जो पहला वाला पैसेज पढ़ा था, ये दूसरा, इसकी कहानी बहुत छोटी से है, लेकिन पूरी की पूरी कहानी संस्कृत भाषा में लिखी रहती है, थोड़ा सा दिक्कत होती है, लेकिन कुछ भी नहीं। ध्यान से मेरी बात को अगर सुनेंगे तो एक भी सवाल छूटेगा नहीं, बन भी जाएगा। लेकिन पैसे संस्कृत की सबसे बड़ी विशेषता है कि हर व्यक्ति को व्याकरण और संस्कृत भाषा ज्ञान नहीं होता है, लेकिन अगर मेरी कहानी सुनते भी रहेंगे तो पकड़ में आ जाएगा। इसको थोड़ा सा एक छोटी सी कहानी कहानी इसमें तो एक एक गांव में एक छोटा सा परिवार था, माता पिता थे और भाई और बहन थे। एक दिन की बात है, खाना बना, बच, लड़का कहीं से आया खाना खाने, किसी कारण से उस खाने में भोजन में नमक ज़्यादा हो गया, लड़का नाराज़ होकर घर से चला जाता है। फिर इसके बाद दिन भर चला जाता है, इसके जाके अपने दोस्त के घर पर खाना खा कर आता है। तो शाम आठ बजे आता तो उनके पिताजी पूछे कि बेटा खाना तूने खाया? तो कहा कि हाँ पिताजी मैं खाया। कहाँ खाया? तो अपने मित्र के घर गया, स्वादिष्ट भोजन किया। तो कहा तुम तो खाया खा लिए, लेकिन तुम्हारी माँ खाई कि नहीं, तुम ये इस बात को चिंता किए? कहे कि नहीं। यही बात, यही कहानी होती। इसके बाद क्या करता है जो बालक होता है वो माँ के आगे जाकर सॉरी बोलता है। इसके बाद अपनी परिस्थिति बताता है। यही कहानी नैतिक कथा है। तो दिया है संस्कृत भाषा में, इसको अध्ययन किया जाए कि सह कश्चन लघु कुटुंबक, वह एक छोटा सा परिवार था, यानी कहीं एक छोटा सा परिवार था। तस्मिन् पितरौ पुत्र पुत्री च आसन, यानी उस परिवार में माता पिता पुत्र और पुत्री, एक भाई और बहन थे। एकस्मिन् दिने मध्याह्ने भो, पुत्रं भोजन अर्थम गृहम आगत्य, यानी एक दिन मध्याह्न मध्याह्न पुत्रम भोजन, यानी दोपहर को भोजन करने के लिए पुत्र आया। माता जल चषक स्थालिकां च संस्थापत्य अन्यम सारम च परिवेश्यते, यानी माता ने हाँ बच्चे के लिए जल जल और था, थाली में भोजन लगाकर प्रेस मतलब परोसा, लड़के के आगे पहुंचाया। पुत्र कवल मात्र खादित्या जननीम अगर्ह्यत अम्बः, यानी पुत्र कवल मातिया थोड़ा सा एक कवरा जो गांव में कहते हैं भोजपुरी भाषा में, एक कवल खाया। खादित्वा जननीम अगहत, यानी खाना एक कवल जही ग्रास किया खाया, तुरंत इसमें दिया एक शब्द अगहन, यानी गुस्सा कर देखने लगा, गुर्राने लगा।
अम्बः किदम अपि, माता यह क्या है? सारा संपूर्ण लवणमय यानी सारा भोजन लवणमय हो गया, यानी भोजन में नमक तेज हो गया। एततः खादितुम कथम शक्नोत् मया भोजनम मास्तु, यानी ऐसा भोजन मैं नहीं खा सकता। मातरम भर्त्सना एवं स कोपेन गृहत बहि गतवान, यानी माता के ऊपर क्रोध करके वह नाराज होकर कहीं चला गया। सायं दीप ज्वाला ज्वाला न समयम अभवत, यानी शाम को दीपमाला यानी शाम के समय तथापि स युवा पुत्र गृहम न, यानी कि शाम हुई, शाम तक पुत्र नहीं आया, नहीं आया, सभी लोग चिंतित हो गए। रात्रौ अष्टवादन समय आगतः सः हस्तपादं प्रक्षाल्यं दूरदर्शन पुरतः आसनदे उपविष्टं हस्तेन नियंत्रक रिमोट गृहीत्वा, यानी कि रात को आठ बजे पुत्र कहीं से आया, हाथ पैर धोकर पुरतः आसन यानी अपने आसन पर बैठकर नियंत्रक यानी दूरदर्शन पुरतः आसन उपविशत यानी दूरदर्शन एक टेलीविज़न को देखा, रिमोट नियंत्रक रिमोट लेकर, यानी रात रात को आठ बजे पुत्र आया, हाथ पैर धोकर दूरदर्शन टीवी देखने लगा, रिमोट से कंट्रोल करने लगा। निमेषाभ्यंतर पिता पुत्रस्य समीपम आगत, यानी थोड़ी देर देखने के बाद पिता पुत्र के समीप आए। तम तम दृष्टा पुत्रम चिंतवात किमदं मम पिता मम समीपे आगच्छति, यानी पुत्र को देखकर पुत्र को देखा और चिंतित देखें पुत्र मेरा चिंतित था। <clears throat> किमदम पिता मम समीपे आगच्छनि, यानी पुत्र के चिंतित पिता पुत्र के समीप आकर बैठे। एवात्यपर्यन्तम एव बारम अपि जल्पनंदिकम नेन न कृतं मया सह, यानी एतात यानी एक बार भी जल अल्प यानी जल ग्रहण या भोजन किए कि तुम नहीं। पिता पूछते बेटे तुमने दिन में भोजन किए या नहीं? तो फिर अगला आता इदानी माँ गृहतुम एव आगच्छन स्यात् प्राय, यानी तुम तो नहीं किया, तुम्हारी माँ और बहन दोनों भूखे ही रह गए। परंतु अवन अवनतवदस्य पुत्रस्य पार्श्वे उपसीन पिता प्रवेश, परंतु पिता का कर्तव्य, पिता ने पुत्र से पूछा कि कहाँ खाना खाए। वत्स भवान मध्य भोजनम कृतवान ननु, यानी दोपहर का भोजन तुम कहाँ किए थे। वत्स भवन्तम एव पृच्छामि, बताओ तुम कहाँ खाना खाए थे। भवान मध्याह्न भोजनम कृतवान, दोपहर का भोजन किए हो कि नहीं किए हो। आम हाँ, किंचित रुच्छतया अवदत पुत्र, यानी चिंतित होकर वो पुत्र बोला, कुत्र कहाँ? मृदु स्वरेण अपृच्छम पिता, यानी मृदु यानी कोमल स्वभाव से पिता पूछते हैं, बेटे तुमने दोपहर का भोजन खाए कि नहीं? एक बार, दो बार, तीन बार पूछे। फिर मम सुहृदम माम उपहार मंदिरम नीत्वा भोजन करितवंत, यानी <clears throat> मम मेरा मेरा सुहृदय यानी मेरे मित्र के घर, मैं अपने मित्र के घर उपहार नीत्वा यानी स्वादिष्ट भोजन किया। किंचित अपि अविचलति सन पुत्र उक्तवान, यानी किसी विचलित यानी पुत्र ने ऐसा उक्त बोला। सुष्ठु पुत्रम सुष्ठु भवान भोजनम कर्तुम इच्छति, यानी तुमने भोजन कर लिए। चेत भवताम समग्र अपि विषय ग्रहणम अपरेण, तुम तो भोजन कर लिए, क्या तुम्हारे घर कोई खाया न खाया, तुम इसका चिंता किए? तत्र ते तुभ्यं स्वादु भोजनम दद्धु, तुम तो स्वादिष्ट भोजन कर लिए, परंतु भवतः मात्रे अस्माकं गृहं प्रपंच, यानी परंतु तुम्हारी माता घर पर, तुम्हारी माता घर पर प्रपंच भोजन का सारा प्रबंध किया। तस्या लोके अहम भवान भवतः अनुजा च एव वसाम, यानी तुम्हारी जो बहन है वो दिन भर दोनों लोग भूखे ही रह गए। अस्माकं त्रयाणाम हितमेव तस्या लक्ष्यम, यानी हमारा यानी हमारा जो तीनों परिवार है, हमारा हम हमारा तीनों परिवार का लक्ष्य ही तुम्हें खुश रखना है। भवता भोजनम न कृतम इत्य इत्यस्य एताद् पर्यन्तं बिंदु मात्र जलम, बिंदु मात्र जलम कहाँ गया, बिंदु मात्र, परंतु अस्माकं गृहे तस्य भोजन अस्माकं त्रयाणाम हितमेव तस्या लक्ष्यम, यानी तुम तुम्हारे माँ माता पिता और तुम्हारी बहन तीनों दिन भर भूखे ही रह गए। भवताम भोजनम न कृतम इत्यते, यानी तुम तो खा लिया, वो लोग कहाँ गए। सह एतात् पर्यंतम बिंदु मात्रम अपि न स्वीकृति तवती, यानी बिंदु मात्र भी जल न तुम्हारी माँ कर सकी। इतो अपि तस्या मन परितः अस्ति, यानी इतो अतस्या मनः परितः अस्ति, यानी तुम्हारे मन थोड़ा भी खिन्न नहीं हुआ। अदह मया किम कृतम पाक समय मम अवधान कुत्र, यानी मया यानी मेरा पा, पा बोल रही माता उनकी बोल रही हैं कि अद्य मया कृतम यानी मेरा मेरा ध्यान पाक समय मम अवधानम कुत्र आगच्छत, मेरा मेरा ध्यान भोजन पकाते समय तुम्हारे तुम्हारे बारे में सोचने में ध्यान भटक गया था। मम अजागरूकता करणस सार लवणस जाता है, यानी थोड़ा सा ध्यान भग्न होने के कारण सारा लवण भोजन में चला गया। तदर्थ पुत्र किंचिद अपि न भुक्तवान, यानी इसीलिए तुम खाना न खाए। सह सह कुत्र यानी सह कुत्र, सह कुत्र वह गतवान, यानी ऐसा कहकर चला गया। क्षुत क्षुतित क्षुत पिपासा निवारणाम स कीदृशं कष्टम अनुभूतम तस्या इति न ज्ञायते, यानी तुम भूखे सभी लोग को छोड़कर चले गए, न स्यात् इति उक्तवान, ऐसा बोला। पितु हृदय स्पर्शनी वाणी श्रुत्वा पुत्रम आत्मावलोकम अकुरे, यानी पिता और माता की वाणी सुनकर पुत्र का हृदय द्रवित हो गया। ततः सावधानतया उत्थाय शनैः शनैः जनित्र्या समीपम आगच्छ, ऐसा सुनने के बाद उसने धीरे धीरे माता के पास पहुंच गया। सा मल, सा मल्यान वदना खिन्ना च भूत्या उपविष्टति आसीत्, यानी क्या अपने हाथ से बनाया हुआ खाना मुझे नहीं खिलाओगे। पुत्र विनयेम तात उपस्यम मृदु मधुरेण मंद स्वरेण अकथ्य, यानी माता से समीप जाकर मधुर भाषा में अम्बः माँ महती भुक्षाम मम, मुझे भूख बहुत तेज लगी है, किम न परिवेशसी अवलंबने, अब विलंब मत करो। यानी पूरे पैसे की कहानी समझ में आ गई ना कि भोजन में थोड़ा सा नमक ज़्यादा हो गया, लड़का थोड़ा सा भाई एक, एक लौता लड़का था, बस वो खाना छोड़कर चला गया। यही कहानी सीधी नैतिक कथा है। पूरे CTET में जितने पैसे में सब नैतिक कथाओं से ही दिया जाता है। तो इसमें एक सवाल पूछा गया है, यदा पिता पुत्रस्य पार्श्वे उपस्थित तदा पुत्र कीदृशम् आसीत्, यानी यहाँ पिता पुत्र के पार्श्व में उपस्थित हुए तो पुत्र का कैसा स्वभाव हुआ था? दुखित पिता, हर्षित पिता, ऊर्ध्व ऊर्ध्व ऊर्ध्वमुखम है, अधोमुखम है। इसका सही आंसर, राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का, एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ये दुखित, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा दुखित। अब इसके बाद दिया है 130 नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे। 130 नंबर पे, 130 नंबर क्वेश्चन क्या है? पुत्र, यानी पुत्र बोधयितुम पितु वाणी नहीं, पुत्र दिया है कि पुत्र भोजनम न कृतवान इत्यः माता कृषि आते हैं। पुत्र भोजन न करने कारण माता कृषि संतुष्टा सती कार्य निग्रमा आसीत, क्या संतुष्ट होकर कार्य करने लगी। जलम अपि न पीत्वा आसीत, दूरदर्शनम पश्यन्ति यानी टीवी देखने लगी। पुत्री पतिम च तर्जयन्ती यानी पुत्री पति के पास चली गई। इसका राइट आंसर हो जाएगा ये 130 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है जलम अपि न पीत्वा आसीत, यानी ये कहा कि पुत्र भोजन न करने के कारण माता कैसी हो गई, जलम अपि न, यानी माता जब पिता पुत्र ने भोजन नहीं किया तो माता भी जल नहीं पिए। अब इसके बाद एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे कि पुत्रम बोधयितुम पितु वाणी कीदृशम आसीत्, यानी पुत्र का बोधयितुम, पुत्र का बोधयितुम वाणी कीदृशम आसीत्, उत्साहवर्धका, संतावना प्रदा, कोपका प्रका, हास्य प्रसिद्ध का। इसका राइट आंसर हो जाएगा हृदय स्पर्शिका, यानी एक सौ उनतीस, एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चौथा वाला, हृदय, हृदय, हृदय स्पर्शिका। अब एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन जो है, अद्य मया किम कृतम इति कस्य मनसि विचार प्रचल्यत, यानी अद्य मया यानी यहाँ मेरा कृतम कस्य मनसि विचार और मातु, ये किसका विचार था, मातु पुत्र पितु अनुजा। इसका राइट आंसर हो जाएगा पितु, पितु नहीं मातु, मातु। इसका राइट आंसर हो जाएगा मातु, मातु। अब फिर दिया इसके बाद चलेंगे हम एक सौ तैंतीस, भोक्तुम इच्छा इत्यर्थे किम पदम अत्र प्रयुक्तम, यानी खाने की इच्छा पदम अत्र भोक्तम क्या, तो भोजने इच्छा, पिपासा, क्षुतम, बुभुक्षा, यानी किसको ज़्यादा खाने की इच्छा हो गई, वही बुभुक्षा। इसका राइट आंसर हो जाए एक सौ तैंतीस का चौथा वाला। अब एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे, जल्पा जल्प आनदिकम तेन न कृता मया स एक वाक्यम कस्मिन् वाच्य, यानी जल्पम अनादिकम तेन न कृता मया स, यानी ये इसका राइट आंसर वही होगा कर्म व तृतीय व्यक्ति दिया ना, तो एक ऑप्शन नंबर तीसरा यानी एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन का तीसरा वाला सही हो गया कर्मवाच्य। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन, गृहे भोजनम न खादित्वा क बहि आगच्छते, यानी घर में भोजन खा, न खादित्वा कहीं कौन चला गया था, पिता, पुत्र, पुत्री, माता। इसका राइट आंसर मतलब नहीं, गृहे भोजनम न खादित्वा बहि, यानी घर में कौन भोजन है, पुत्र के चले जाने में कौन भोजन नहीं किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा माता। अब 136 नंबर क्वेश्चन चलेंगे। अब शिक्षण वाला क्वेश्चन दिया जो है, ये शिक्षण अब पंद्रह क्वेश्चन शिक्षण और पंद्रह नंबर आपका कंटेंट होता है। तो दिया कि बालस्य भाषा अधिगरणे अधस्तनेषु कस्य भूमिका सर्वतो महत्वपूर्णा, यानी बालक का भाषा अधिकरण अध्ययन करने की किसकी भूमिका अधिक, परिवार से होता है, शिक्षक से होता है, विद्यालय से होता है, प्रसार माध्यम से होता है। तो 136 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा परिवार से, परिवार से, यानी ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन के व्याकरण नियमा नियमानाम कंठस्थीकरण पद्धति केंद्रम संरचनात्मक उपागम प्रत्यक्षम पद्धति व्याकरण अनुवाद पद्धति साहजिको पद्धति।
इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन का प्रत्यक्ष पद्धति, प्रत्यक्ष पद्धति। इसके अब चलेंगे हम लोग एक सौ अड़तीस क्वेश्चन पर। भाषाया अधिगम अस्य कृते न महत्वपूर्णम प्रोत्साहनम आत्मविश्वासम अधिगम प्रति प्रवृत्ति अनुवादम। यानी भाषा अधिगम यानी भाषा सीखने का कौन सा महत्व न महत्वपूर्ण प्रोत्साहन नहीं है, प्रोत्साहन, आत्मविश्वास, अधिगम प्रवृत्ति, अनुवाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर हो जाएगा आत्मविश्वास, आत्म दूसरा यानी एक सौ अड़तीस नंबर का दूसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ उनतालीस चलेंगे। लेखन अर्थम बलान अध्यापन समय शिक्षक रूपेण भवतां किं करिष्यति? भाषाय वर्णा वर्णमाला लेखितुं बालेभ्यः निर्देशः दास्यति, स्वविचारान् लेखितुं बालेभ्यः अवसरं दास्यति, आदौ कंठास्थीकरणं कृत्वा अनन्तरं क परिच्छेदौ सुन्दर हस्ताक्षरे लेखितुं निर्देशयति, कृष्णफलक कृष्णफलकः अक्षराणि उदयितुं बालेभ्यः अवसरति। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर दूसरा वाला सही हो जाएगा, स्वविचारान लेखितुं बालेभ्यः अवसरं दास्यति, यानी स्वयं विचार करके बलपूर्वक लिखना चाहिए। अब इसके बाद इसके बाद चलेंगे हम लोग एक सौ इकतालीस क्वेश्चन पर। एक सौ चालीस चालीस चलें, चालीस पे कि छात्राणां कृते एकाम अध्ययन अध्यापन सामग्री चिनोतुम अधोगतिं सर्वतो महत्वपूर्णं समीपस्थ विषयाणां तस्य सामग्र्य उपस्थित उपलब्धि भवेत्। और दूसरा दिया स सामग्री महाघार न स्यात्, स सामग्री छात्रे स निर्मित स्यात्, स सामग्री संदर्भ अनुकूल भवेत्, कस्यां च संगठित रूपेण उपयोगित। यानी 140 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चौथा वाला, स सामग्री संदर्भ अनुकूल भवेत् तस्या च संगठित रूपेण क्रियेत, यानी चौथा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे। द्वितीय कक्षा केचन छात्रा केस केशान केषाचन वर्णानाम् उच्चारणं कर्तुं काठिन्य अनुभवति, तेषां काठिन्य निवारणार्थ अधोगतं गयसु कः मार्गं सर्वतो प्रभावकारी भवेत्। यानी द्वितीय कक्षा का जो छात्र क्वेश्चन को वर्णमाला उच्चारण कर्तुम इच्छति, यानी कह रहा कि द्वितीय कक्षा का छात्र छात्र जो क्वेश्चन वर्णमाला जो होता है उच्चारण कठिन निवारण कैसे किया जाता है। शिक्षिका मनुष्य मुखस एका प्रकृति उपयुक्त तत्र विशिष्ट वर्णम विशिष्ट उच्चारण प्रदर्शन कुर्यात्। और इसका दूसरा ऑप्शन अनु अन्य अनुप्रसादा शब्दानां यु लघु युग्मक कार्यकला कलापानाम् उपयोग कुर्यात् स छात्रान् वर्ण उच्चारण उच्चारित शब्देषु तस्य वर्णम अभियानम।
अब तीसरा दिया इसमें पाठ्य उच्चैः वाचम कृत्वा विशिष्ट वर्णम रेखांकित कृत्वा तद विषय विवरणं ददात। छात्रैः पुनः पुण्य पुनः पुण्येन अभ्यास करोति येन तेषां काठिन्य निवारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ इकतालीस का, एक सौ इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा चौथा option number A, option number A चौथा सही हो जाएगा इसका। इसका ए छात्र पुनः पुनः अभ्यास करे येन तेषां काठिन्य निवारण, यानी छात्र पुनः पुनः अभ्यास करके कठिन निवारण को हल कर सकता है। बयालीस पे चलेंगे। का सा पद्धति यस्मान् व्याकरण नियमा अनुपरि प्रधानेन ध्यान दीयते अनन्तरं च तदारितानाम् उदाहरणम् उपरि। यानी कौन सी पद्धति व्याकरण पद्धति जो प्रधान ध्यान जो है अनंतम तदार्थित प्रश्नों के यानी व्याकरण नियमानुसार नियम से नियम के बाद उदाहरण बताया जाता है। आगमन विधि, निगमन विधि, व्याकरणवाद विधि, प्रत्यक्ष विधि। तो आप लोग जानते हैं पहले नियम बताया जाता है फिर बाद में उदाहरण, तो उसको हम निगमन विधि के नाम से जानते हैं। एक सौ बयालीस क्वेश्चन का दूसरा वाला सही हो जाएगा निगमन विधि। विद्यार्थिनम भाषा अधिग्रहणम कुर्वती, भाषा यानी विद्यार्थियों का भाषा अधिग्रहण भाषा अधिग्रहण कुर्वन्ति कैसे करते हैं? सहज साहजिक विनयम आत्मक वातावरण भाषा व्यवहार कृत्वा भाषा संरचना विश्लेषण कृत्वा तस्य भाषा साहित्यस्य अध्ययनं कृत्वा तस्य भाषा प्रयोक्तृणा संस्कृत विषय ज्ञात्वा। यहाँ एक सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ये सहजिक विनयम आत्म वातावरणे भाषा व्यवहारम कृत्वा, यानी एक सौ तिरालीस का पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद चलेंगे हम लोग एक सौ चौवालीस पे। मित्रों थोड़ा ये शिक्षण है, थोड़ा समय लगता है, इसको आराम आराम से पढ़ा जाए। सूक्ष्म मोटर कौशलस्य विकास किमर्थम उत्कृष्टम उदाहरणम अस्ति, यानी सूक्ष्म मोटर कौशल यानी लेखन कौशल को कारण, यानी आरोहणम कूर्दनम लेखनम पठनम। तो एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ये लेखनम, लेखनम, लेखनम यानी लेखन, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया। इसके बाद एक सौ पैंतालीस शिक्षकेण पृष्ठेषु अधोलिखित प्रश्नेषु कर प्रश्ना कक्षा बहुभाषा विवादास प्रोत्साहनं कुर्यात्, यानी कि शिक्षक का पृष्ठभूमि अधोलिखित का प्रश्न कक्षा बहुभाषा प्रोत्साहन है। वायु फुल्लितम किम दुर्धम दंडितुम शक्नुतुम शोभाय शकानां नामानि लिखत किं भवत पाल्य पाल्यतु पशु अस्ति किं भवान अक्षराणि लिखानि, यानी इसका राइट आंसर है एक सौ पैंतालीस का दूसरा वाला कि स्वयं स्वभाषा सकानाम सकानाम नाम आनी लिखते। एक सौ छियालीस चलेंगे। निम्नतर कक्षासु अत्यंत अनुप्रकाशित वितानुपयोगः क्रियेत यतः। ताभिः विद्यार्थिनां लक्ष्यभाषायां भाषितुम् अवसरं प्राप्नोति, ताभिः विद्यार्थिनाम् अनुशासित तिष्ठति, ताभिः लक्ष्यभाषाय व्याकरणस्य अधिगमे सहायता वर्तते, ताभिः विद्यार्थिनां काठिन्य शब्दानां वर्णानां कर्तुं ततश्च वाक्यानि रचयितुं समर्था भवन्ति। यानी एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पहला वाला, ताभी विद्यार्थिनम, यानी विद्यार्थियों का लक्ष्य भाषा भाषा अवसर प्राप्त होती। अब एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे। एका शिक्षिका कक्षायां श्रवण संबंधी गतिविधि करितुं निश्चय कृतवती च चर्चारूपाणां गतिविधीन् योजनाम् अकरोत्। कांश्चन गूढप्रश्नान् पृष्ट्वा छात्रान् श्रोतुं नियोज नियोजयति, तेषां रुचि चर्चा च वर्धयति। एता प्रसिद्धि सन्ति। यानी इसका पहला वाला ऑप्शन है कि श्रवण पूर्व गतिविधय, श्रवण समय गतिविधय, श्रवण गतिविधय, श्रवण पर गतिविधय, और चौथा ऑप्शन श्रवण अनंतर गतिविधय। तो यानी एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा श्रवण अंतर गतिविधय, यानी चौथा वाला ऑप्शन इसका राइट सही हो गया। एक सौ अड़तालीस चलेंगे। भाषा कक्षा चित्राणाम विज्ञापनानां प्रयोग विषय अधोलिखितेषु क उक्ति न समीचीनम। यानी भाषा भाषा कक्षा का चलचित्रण होता है विज्ञापन प्रयोग प्रयोग विषय में अधोलिखित उक्ति उचित लिखना है, न उचित है। एतेन चित्राणाम अवलोकन अर्थ बालेभ्यः अवसर उपलभ्य, एतेन बालेभ्यः स्वकीयम् अभिव्यक्ति कर्तुं चित्राणाम् आधारेण लिखितुं च अवसरं लभ्यते। तीसरा, एतेन बालैः काल्पनिक काल्पनिक जगति तथा च कक्षायां तेषां सर्जनस्य कृतं स्थानं प्राप्यते, तेभ्यः कौ श्रवण कौशल विकासात् अवसरम् उपलभ्यते। यानी एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा श्रवण कौशल वाला ऑप्शन, यानी चौथा वाला सही हो जाएगा। अब एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन चलेंगे। उद्गमित साक्षर उद्गमी साक्षरता स्तरे अपि लेखन स्वकृति अक्षराणां निर्माणं शब्दानां लेखनं, यानी शुरू शुरू में वाक्य निर्माणम चित्राणाम, यानी इसका जो कह रहा है कि उद्गमित यानी शुरुआत दौर में बच्चा व्याकरण कब माना जाएगा, जब वाक्य का छोटा छोटा निर्माण करने लगेगा तब, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया। अब एक सौ पचास नंबर क्वेश्चन चलेंगे।
विद्यार्थिनः भाषाया व्यवहारस्य आकलनार्थं निम्नलिखित किं सर्वाधिक महत्वपूर्णं? चिन्ह, अंक सूची, मूल्य निर्धारण श्रेणी, पत्रदान, वार्तालाप। तो 150 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वार्तालाप, यानी 150 नंबर क्वेश्चन का वार्तालाप सही हो जाएगा। मित्रों आज के लिए बस इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बृहत्रयी चैनल समागम को आगे बढ़ाने के लिए लाइक, सब्सक्राइब तथा कमेंट करना अति आवश्यक है। आज के लिए बस इतना ही। नमो नमः।